गुरूगराम की हर खबर अपने मोबाइल पर पाने के लिए सब्स्ट्राइब कीजिए गुरूगराम न्यूज चनल को लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए बैल आइकन जरूर दबाएं नमस्कार, स्वागत है आपका गुरुग्राम न्यूज में जहां हम दिखाते हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की गुरुग्राम में शुक्रवार को एक हुनई वर्ना में आग लग गई तस्वीरे आप लोगों को दिखाते हैं गुरुग्राम निउस के पास ये exclusive तस्वीरे हैं जो हम आपको आपके mobile screen पर दिखा रहे हैं दरसल गुरुग्राम के old DLF colony sector 14 में जब ये गाड़ी वहां से गुजर रही थी तो अचानक गाड़ी से धुआ निकलने लगा और गाड़ी ने देखते ही देखते आग पकड़ ली आग की सूचना पुलिस कंट्रोल रूम को दी गई और पुलिस कंट्रोल रूम ने तुरंट इस सूचना को दमकल केंदर तक पहुचाया जिसके बाद दमकल केंदर की दो गाड़िया मोके पर पहुची और समय रहते आग पर काबू पा लिया गया गरीमत ये रही कि इस आग की वये से किसी को कोई जानमाल का नुकसान नहीं हुआ है देखिए हमारे विशे समाधाता गौतम मशिट की ये रिपोर्ट गुरू ग्राम के सेक्टर 14 के ओल डीलेफ कॉलोनी में हम आपको ऐसी ताजा तस्वीरे दिखाने वाले हैं जिसे देखकर आपकी भी रूख आप उटेगी जी हाँ गुरू ग्राम में चलती कार में आग लगी चलती होई कार में जो है आपे आग लगी और जैसे ही फायर ब्रिगेड को मौके पर सूचना मिली फायर ब्रिगेड आई और इस आग पर काबू पा लिया ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ फायर ब्रिगेट के अधिकारी मौझूद है उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि कैसे उनको आग की सूचना मिली और कितने समय पर आग पर काबू पा लिया था किस समय आपको सूचना हमें 12 बजगे 40 मिन्ट में मिली थी जैसे हमें सूचना मिली पुलिस कंट्रोल रूम से आई थी वैसे हमोके के लिए रवाना हो गए और जब यहां आके देखा कि गाड़ी पूरी तरह मतलब जल रही थी तो हमने 10 से 15 मिन्ट में यह आग पर काबू पा लिया जिसमें एक हमारी तरफ से गाड़ी थी और एक सेक्टेट 29 से आई थी दोनों गाड़ियों ने मिल से गर यहां मोके पर आगे आग पर काबू किया कितनी देर में कब से कब लगे यहां हमें 10 से 15 मिन्ट लगी है टोटल और कितने समय पर काबू पा लिया और क्या कुछ इसके भी वज़ा निकल गया है कि किन कारणों के चलते जो है इनमें आग लगी है यह सोट सरकिट के पहले ही और बाकी कोई जान आनी का कोई नुक्सान नहीं है जिस तरीके से यहां फाइर ब्रिकेट के दिकारियों ने भी बताया कि गाड़ी में आग लगने पर तुरंत इनको सूचना मिली और 10 से 15 मिन्ट पर इन्हों ने आकर आग पर जो है काबू पालिया और किसी को भी गटना में कोई भी हाता हात नहीं हुआ जब हमारे समाद आता गौतम वशिष्ट ने कार के ड्राइवर से बात की तो उन्होंने बताया कि वो इस इलाके से अपनी गाड़ी को लेकर गुजर रहे थे और अचानक गाड़ी से धुआ निकलने लगा जैसे ही धुआ गाड़ी आग में पूरी तरह जलकार खाक हो गई बस मैं गाड़ी ड्राइव करा था एक दम जुआ सा निकला और देखा तो आग लग गई है हम लोग बाहर आगे यह शुकर है कि हम लोग बच गये बस यह वरना वरना कितने साल पुराना मोडल यह अभी आइडिया निया से में पू अब मैं भी यह निगा को कि मेरे को किसी ओर ने बोला घ्यार थोड़ा यह ड्राइव कर दिया मैं चलो ठीक है बस साथ में लोग ड्राइव कर ले चेक करने के लिए निकले हैं तो निम्हाग लग लगए तो इससे में आपने फायर बेगर को पूल किया जब गाड़ी में आ जब ड्राइवर चालक से हमने बात की तो जानकारी के मुताबिक यह सामने आया यह जो गाड़ी है जलीवी गाड़ी यह होंडाई वरना गाड़ी थी जो कि होंडाई के शोरूम में सर्विसिंग के लिए आई हुई थी और यह गाड़ी लगबग बताए जारी है कि दो साल साल पुरानी थी मिली जानकारी के मुताबिक जो है जालूम हो है कि यह गाड़ी दो साल पुरानी थी जो होंडाई की वरना गाड़ी थी जो शोरूम में सर्विसिंग के लिए झार है की जब एक तर में में शोट सर्किट हुआ और गाड़ी में एक दम से आग लग गई जिसके कारण इनके भी होश उडगे और ये एक दम से गाड़ी में से बार निकले लेकिन गरीमत की बात यह रही गाड़ी चालक और गाड़ी के साथ जो बैठा हुआ था व्यक्ति दोनों को कोई भी नुकसा नहीं हुआ है आपको हमारी खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं साती साथ आप इस खबर को शेर भी कर दीजेगा ताकि जादा से जादा लोगों के पास सही जानकारी सही समय पर पहुंच पाए नमस्कार